नमस्कार सभी को, मैं प्रदीप पचौरी, मैथ्स फैकल्टी। आज से हम percentage चालू कर रहे हैं, अर्थमेटिक इसको कहते हैं। उसका पहला चैप्टर है percentage माने प्रतिशतता। बच्चे, percentage का पूरे अर्थमेटिक में आपका बहुत यूज है। आप किसी भी चीज़ को देखोगे, चाहे प्रॉफिट लॉस लाभ हानि पढ़ो, कहीं भी पढ़ोगे, इसका बहुत यूज है। बिल्कुल बेसिक से हम इसको स्टार्ट करते हैं, तो इसके बारे में कुछ चर्चाएं करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं percentage के बारे में बताना चाहूँगा आपको कि percentage, इसका सिंबल होता है ये, इसका मतलब क्या होता है, तो आप कहोगे percentage मतलब होता है वन बाई हंड्रेड। तो अगर कहीं भी हम percentage हटाते हैं तो उसकी जगह क्या रखते हैं, वन बाई हंड्रेड। ये वाली चीज़ क्लियर है। इस तरीके से कुछ चीज़ें और भी हैं, जैसे मैं आपसे पूछूं पचास परसेंट, पचास परसेंट इसको भिन्न में आप चेंज करिए, percentage जैसे हटाना होता है तो या भिन्न में चेंज करें या फ्रैक्शन में बोलेंगे तो मैं कहूँगा percentage हटाते कितना है, वन बाई हंड्रेड। तो आप कहोगे कि percentage हटाया तो सर कितना आ गया, वन बाई हंड्रेड। पचास से इसको काटेंगे कितना आएगा, दो। तो पचास परसेंट बराबर कितना हो गया, वन बाई टू, एक बटे दो। तो पचास प्रतिशत बराबर कितना होता है, एक बटे दो। ये चीज़ क्लियर हो गई। तो कहीं भी जैसे मैं आपसे बोलूँ सौ का पचास परसेंट निकालिए, तब भी आप कहोगे कितना आएगा, फिफ्टी। सौ का पचास परसेंट मतलब आधा कितना होता है, फिफ्टी। या मैं बोलूँ सौ का एक बटे दो कितना होगा, तब भी कितना होगा, पचास। ये चीज़ क्लियर है। दूसरी बात, इसी तरीके से अगर मैंने कहीं आपसे पूछ लिया कि बताइए चालीस परसेंट को फ्रैक्शन में चेंज करिए, भिन्न में चेंज करिए, तो आप कहोगे percentage हटाते हैं सर तो कितना आता है, एक बटे सौ। तो चालीस, बीस दूनी चालीस और बीस पंजे सौ, तो ये कितना आ गया, दो बटे पाँच। कितना आ गया, दो बटे पाँच। तो आप कह सकते हो बच्चों दो चालीस परसेंट बराबर कितना आ गया हमारा, दो बटे पाँच। ये चीज़ें क्लियर हैं कि नहीं बच्चे आपको? अब हम कुछ फ्रैक्शन इस तरीके के लेते हैं जिनका पूरे मैथ में यूज होता है मैक्सिमम बार, तो क्यों ना हम उन फ्रैक्शनों को याद रखें। कहाँ से आते हैं सॉल्व करके भी देख लेते हैं, बट हम उनका इतनी बार प्रैक्टिस करेंगे तो वो आपको वैसे ही याद हो जाएगा। एग्जाम में ये ज़रूरी नहीं है कि क्वेश्चन आप पूरा सॉल्व करो, एग्जाम में ये ज़रूरी है कम समय में क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व करें।
क्योंकि आप जानते ही होंगे लाखों लोग इसमें बैठते हैं, जो जल्दी क्वेश्चन ज़्यादा अटेम्प्ट कर लेता है वो सही क्वेश्चन करके आता है, सिलेक्शन उसी का होता है। वहाँ पर हमको ये नहीं करना कि पूरी कॉपी भरनी है। ये आपको पता है ट्वेंटी ट्वेंटी एग्जाम की तरह है। ट्वेंटी ट्वेंटी मैच खेलते हैं तो उसमें सेट होने का आपको समय नहीं है, पहली बॉल से सिक्स मारना रहता है। तो इसी तरीके से इसमें आप पे इतना समय नहीं है कि आप सॉल्व करो, कोशिश करना है कम समय में कम इस पे कम आपको स्टेप करनी पड़े और आपका आंसर आ जाए। तो बच्चे इसको हम रफ करते हैं, कुछ कंसेप्ट और है धीरे धीरे उनको आपको सिखाता हूँ, कौन कौन से वो आप देखते जाइए। तो सबसे पहले बच्चे हम चर्चा करेंगे, जैसे मैंने आपसे पूछा एक बटे दो, या आपसे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि यदि बट फ्रैक्शन में दिया गया हो तो अभी आपने पढ़ा था पचास परसेंट बराबर एक बटे दो, और एक बटे दो को परसेंट में चेंज करना हो, प्रतिशतता में, परसेंट में, तो आप सौ का इसमें इंटू कर दीजिए, दो से इसको काटेंगे तो ये कितना आ जाएगा, पचास परसेंट आ जाएगा। ये चीज़ क्लियर है। तो आपको पता होना चाहिए परसेंट हटाते हैं तो एक बटे हंड्रेड और परसेंटेज में लाना है तो सौ का मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये चीज़ क्लियर है आपकी। अब आप देखिए ज़रा, मैंने आपसे बोला एक टेबल बनाता हूँ, वो आप थोड़ा ध्यान से देखना। एक बटे दो कितना होता है, तो आपका जवाब होना चाहिए पचास परसेंट। अभी हम एक एक को सॉल्व करके देखते जाएंगे, या मैं बोलूँ एक बटे दो कितना होता है, पचास परसेंट। एक बटे तीन कितना होता है, तो आपका जवाब होगा तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट। एक बटे चार कितना होगा, तो आपका जवाब होना चाहिए बच्चों पच्चीस परसेंट। एक बटे पाँच कितना होता है, तो आप बोलोगे ट्वेंटी परसेंट। कितना होगा, ट्वेंटी परसेंट। एक बटे छः कितना होता है, तो आप कहोगे सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। एक बटे सात कितना होता है, तो आप बोलोगे चौदह सही दो बटे सात परसेंट। और एक बटे आठ कितना होता है, बारह सही एक बटे दो परसेंट। इसी तरीके से एक बटे नौ कोई पूछेगा तो आपको मालूम होना चाहिए ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट। और एक बटे दस कितना होता है, दस परसेंट। और एक बटे ग्यारह कितना होता है, तो आप कहोगे बच्चों नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट। एक बटे बारह कोई पूछेगा तो आपका जवाब होगा आठ सही एक बटे तीन परसेंट। और एक बटे तेरह कितना होता है, सात सही नौ बटे तेरह परसेंट। और एक बटे चौदह कितना होता है, सात सही एक बटे सात। और एक बटे पंद्रह कितना होता है, तो आप बोलोगे छः सही दो बटे तीन फ्रैक्शन। ये कुछ फ्रैक्शन इस तरीके के हैं जो आपको बहुत यूज में आते हैं और हर एग्जाम में यूज में आते हैं। तो क्यों हम ना हम इनको याद रखें कि एक बटे दो कितना होता है फिफ्टी परसेंट, या फिफ्टी परसेंट बराबर एक बटे दो। या आपसे कोई पूछेगा तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट कितना होता है, एक बटे तीन। पच्चीस परसेंट बराबर कितना होता है, एक बटे चार। एक बटे पाँच कितना होता है, बीस परसेंट। एक बटे छः कितना होता है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। एक बटे सात कितना होता है, चौदह सही दो बटे सात परसेंट। एक बटे आठ कितना होता है, बारह सही एक बटे दो परसेंट। आप प्रैक्टिस करोगे याद हो जाएंगे। हमें ये नहीं है कि एक दिन कहाँ पे लेके बैठ जाएं, याद होने नहीं, कभी नहीं होंगे। अब हम इस सीखते हैं ये आते कहाँ से, ये भी सीखना जरूरी है। तो मैं एक एक बारी बारी से सारी चीज़ें आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो आप देखोगे कि एक बटे तीन, तो आप एक बात का जवाब दीजिए, सौ में तीन का भाग देंगे, या मैं आपसे बोलूँ एक बटे तीन है, इसको परसेंटेज में चेंज करना है, तो हम इसमें क्या करते हैं, सौ का मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये कितना होता है, सौ बटे तीन। तीन से इसमें भाग देते जाते हैं, तीन तिरका नौ, फिर बच्चा दस, तीन तिरका नौ, फिर आपका वो एक बचा है तीन। इस तरीके से आप चले जाते हो। बात समझ रहे हो बातों को। अब आपसे पूछा जाए बीस परसेंट, एक बटे पाँच, फिर आप एक बटे चार को ले लो, इसमें भी आप सौ का मल्टीप्लाई करोगे, चार से इसको काटोगे तो आप बोलोगे कि चार से इसको काटने पर आपके पास आ जाता है ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब आप एक बटे पाँच में इंटू कर दो, तब भी आपके पास पाँच से इसको काटेंगे तो आप कह सकते हो कितना आएगा आपके पास, बीस परसेंट आएगा बच्चे। ये बात समझ रहे हैं आप। तो आप इसी तरीके से पूरे आप सॉल्व कर सकते हो। अब हम कुछ ये वाली तरीके के भी ले सकते हैं, अगर ये इस तरीके से दिया जाए तो ये क्या सही है, तो आप उसको भी देख लीजिए। जो बटे में है, मैं बोलूँ सात सही एक बटे सात परसेंट, सात सही एक बटे सात परसेंट, सत्तू सत्तू उनचास और एक पचास, तो आप बोलोगे पचास बटे सात, परसेंटेज हटाएंगे तो नीचे कितना आएगा हंड्रेड, पचास से काटेंगे दो, सात दूनी चौदह, तो सात सही एक बटे सात परसेंट बराबर आ जाएगा आपका एक बटे चौदह। तो ये चीज़ें आपकी क्लियर हुई कि नहीं हुई? सभी बच्चे इन चीज़ों को याद रखना है कि कहाँ से आती हैं, क्यों आती हैं और कहाँ इनका यूज है। पूरे अर्थमेटिक में चाहे आप साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ो, डिस्काउंट पढ़ो, लाभ हानि पढ़ो, सभी जगह इसका यूज है। और मेनली इनका यूज कुछ ज़्यादा है, तो हम याद रखेंगे, एग्जाम में नहीं है कि वहाँ पर आके सॉल्व करें। कुछ बच्चे अगर याद नहीं कर पाते तो सॉल्व कर लेना, नो प्रॉब्लम है। अब हम चलते हैं थोड़ा इसके एक स्टेप आगे। देखिए बच्चे, कभी-कभी एग्जाम में मैं आपसे ये पूछना चाहूँ कि हंड्रेड परसेंट कितना होता है, हंड्रेड परसेंट या दो सौ परसेंट कितना होता है, या तीन सौ परसेंट कितना होता है, या चार सौ परसेंट कितना होता है, तो आपका जवाब होना चाहिए, ये मौखिक आपको आने चाहिए। अब कुछ बच्चे कह रहे हैं सर ये बेसिक तो हमको आता है। बच्चे हम सबको लेके चल रहे हैं, जिनको कभी नहीं पढ़ा उनको भी लेके। तो बच्चे एक बात का आप जवाब दीजिए कि यदि परसेंट हटाऊंगा, सौ तो इसी तरीके से लिखा, परसेंट हटाऊंगा, परसेंट हटाऊंगा तो आपको बताया गया था बच्चों कि किसका मतलब कितना होता है। परसेंट का मतलब कोई अगर आपसे कोई पूछेगा कि परसेंट बराबर कितना होता है तो आपका जवाब होता है एक बटे हंड्रेड। तो परसेंट हटाया तो कितना आ गया एक बटे हंड्रेड, और हंड्रेड से हंड्रेड काट दिया तो आपका आंसर कितना होगा, तो आपका जवाब होगा वन। इसी तरीके से ये आपके पास टू हंड्रेड है, परसेंट हटाएंगे ये कितना आ जाएगा हंड्रेड, जीरो से जीरो काटेंगे तो आपका जवाब होगा दो। तीन सौ का है तो आप मौखिक बता सकते हो अब तो तीन सौ, परसेंट हटाएंगे तो एक बटे हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो काटी तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा तीन। उसी तरीके से परसेंट हटाएंगे तो ये कितना आ जाएगा हंड्रेड, आपका आंसर कितना आ जाएगा चार। तो हंड्रेड परसेंट बराबर एक, टू हंड्रेड परसेंट मतलब दो सौ परसेंट बराबर दो, तीन सौ परसेंट बराबर तीन, चार सौ परसेंट बराबर चार, पाँच सौ परसेंट बराबर पाँच, छः सौ परसेंट बराबर छः, सात सौ परसेंट बराबर सात, आठ सौ परसेंट बराबर आठ। ये चीज़ क्लियर है। तो हम डायरेक्ट लिखेंगे तो आपको कोई परेशानियां तो नहीं होंगी। अब हम चलते हैं इसके थोड़ा सा आगे, उन चीज़ों का यूज करना है क्वेश्चनों में, इसलिए मैं यहाँ पर ये क्लियर करा रहा हूँ। अब थोड़ा इससे एक स्टेप हम आगे चलते हैं। आइए बच्चे, कोई दिक्कत बच्चे, आगे चलें। अब आइए आगे की ओर, थोड़ा आप एक बात बताइए, मैंने अब इसमें एक स्टेप और जोड़ दी। मैंने बोला दो सौ चौदह सही दो बटे सात परसेंट। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर हम तो वहाँ पर इंटू कर लेंगे। बच्चे आप ही बताइए, सात का इंटू दो सौ चौदह में करो फिर दो जोड़ो, टाइम लगेगा और गलती होने के चांस ज़्यादा हैं। क्योंकि जब हम एग्जाम में पेपर देने जाते हैं तो घर वालों का एक तो प्रेशर होता है कि बच्चे इतनी पूरी आशा आप ही से है, तो बच्चे कुछ तो खुद इतने डरे हुए होते हैं, तो हड़बड़ाहट में गलती होने के चांस ज़्यादा से ज़्यादा है। इसलिए मैं कह रहा हूँ इन चीज़ों पे आप कमांड रखिए। तो आप कहोगे दो सौ चौदह सही दो बटे दो परसेंट का मतलब क्या होगा, तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। आप कहोगे इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ दो सौ परसेंट प्लस चौदह सही दो बटे सात परसेंट। अरे हाँ या ना बच्चों, लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता? और 200% अभी मैंने बताया था कितना लिख सकते हैं, दो। तो आप बोलोगे कि सर 200% आपने अभी बताया था कितना लिख सकते हैं हम, दो प्लस चौदह सही दो बटे सात परसेंट। बच्चे इधर आइए, चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होता, एक बटे सात। बच्चे ये कई मैंने बुकों में से लिए हैं, सभी जगह ज़्यादातर इन्हीं का यूज होता है, इसलिए इनको आप थोड़ा याद रखना, नहीं आप सॉल्व भी कर सकते हो। चौदह सत्ते अंठानवे और दो, आप जैसे सॉल्व करना चाहते हो इसको हम सर सॉल्व करके देखेंगे तो आप कहोगे चौदह सत्ते अंठानवे और दो कितने होते हैं, तो आप कहोगे चौदह सत्ते अंठानवे और दो सौ बटे सात, परसेंट हटाएंगे एक बटे हंड्रेड, तो कितना आ गया एक बटे सात। तो आप बोल सकते हो चौदह सही दो बटे सात परसेंट बराबर चौदह सही दो बटे सात परसेंट बराबर कितना होगा, तो आपका जवाब होगा वन बाई सेवन। तो हम डायरेक्ट ही लिखेंगे, इतना सॉल्व नहीं करेंगे, ये बात समझ रहे हो आप। तो आप बोलोगे ये कितना होता है एक बटे सात। एलसीएम लेंगे सात, लघुत्तम समावर्त लेंगे, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह बटे सात, पंद्रह बटे सात। तो आप कह सकते हो दो सौ चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होगा, पंद्रह बटे सात। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। अगर छोटे-छोटे एग्जाम में जाएगा तो डायरेक्ट भी पूछ सकता है इसकी वैल्यू कितनी होगी, और थोड़े अगर एसआई के एग्जाम में जाओगे तो इनका यूज करा के कहीं ना कहीं पूछ सकता है। तो एक चीज़ ये है, हम एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसी तरीके का। अब आप आइए, अब आप एक बात का जवाब और दीजिए। मैंने बोला इसी तरीके से आप कहोगे कि कोई सा भी ले लीजिए, आप, आप ले लीजिए पाँच सौ सोलह सही पाँच सौ सोलह सही दो बटे तीन परसेंट कितना होगा, तो आपका जवाब होना चाहिए बच्चे, इसी तरीके से सॉल्व करेंगे हम। इसको हम लिख सकते हैं पाँच सौ परसेंट, क्या लिख सकते हैं पाँच सौ परसेंट प्लस सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। अब कुछ बच्चों के दिमाग में कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आ रहे होंगे कि सर हम तो चौदह सही दो बटे तीन, बच्चे को इस तरीके के क्वेश्चन देगा जो सॉल्व हो सकें, वो ऐसा नहीं कुछ भी क्वेश्चन उठा के दे देगा, क्योंकि उनको जब पेपर बना के देना होता तो सॉल्यूशन भी तो बनाना रहता है। तो वो चीज़ ये समझते हैं कि हम एम पी एस आई का एक एग्ज़ाम ले रहे हैं या स्टेट लेवल के लेवल पे कोई भी एग्ज़ाम ले रहे हैं, तो आपसे इस तरीके के कंसेप्ट पूछेगा जो आप निकाल सको। कोई बैंक का एग्ज़ाम नहीं है कि पॉइंट में ले जाएगा आपको, इस बात को ध्यान रखें आप। तो 500% बराबर कितना होता है, तो 500% बराबर 5 पाँच सौ परसेंट बराबर पाँच और सोलह सही दो बटे तीन परसेंट बराबर आप कहोगे एक बटे छः। एलसीएम लेंगे तो ये कितना आता है छः और छः पंजे तीस और एक, तो आप कह सकते हो इकतीस बटे छः। कितना आएगा? इकतीस बटे छः। तो आपका जवाब होगा पाँच सौ सोलह सही दो बटे तीन परसेंट बराबर कितना आएगा? इकतीस बटे छः। ये चीज़ें समझ में आई कि नहीं आई आपको? क्लियर है? अब हम चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की ओर। ठीक है बच्चे, देखिए आप नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है। अब मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा। क्या मैंने ऐसे कुछ भी ले लिया, मैंने लिखा एक बटे बारह, तो आप कहोगे एक बटे बारह मतलब होता है आठ सही एक बटा तीन परसेंट। क्या करते हैं? आठ सही एक बटा तीन परसेंट, आठ तिया चौबीस और एक पच्चीस बटे तीन परसेंट हटाएंगे कितना हो जाएगा? तो आप कहोगे परसेंट हटाएंगे नीचे कितना आ जाएगा? सौ। आप इसको एक बार सॉल्व करके देख लीजिए, आठ तिया चौबीस और एक पच्चीस बटे तीन, परसेंट हटाएंगे नीचे कितना आ जाएगा? सौ, पच्चीस चौके सौ, चार तिया बारह, तो इसलिए इसको हम क्या लिखते हैं? एक बटे बारह। अब आप कहोगे सर इसका क्या यूज है? एक यूज ही तो आपको पता है सिंपल फ्रैक्शन में लाना। एक यूज ये है इसमें कि यदि मैं आपसे पूछूं बारह का आठ सही एक बटे तीन परसेंट कितना है, बारह का आठ सही एक बटे तीन परसेंट कितना है, तो बच्चे आप देखिए बारह का आठ सही आठ सही एक बटे तीन परसेंट, तो आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस बटे तीन, परसेंट हटाएंगे कितना आएगा? सौ, पच्चीस चौके सौ, चार तिया बारह, या चार से काटेंगे तीन और तीन से तीन काटेंगे तो कितना आ जाएगा? एक। तो आप कह सकते हो बारह का आठ सही एक बटे तीन परसेंट कितना है? एक। ठीक है, क्या ये दूसरे उस फ्रैक्शन में भी रहेगा, उसमें भी रहेगा। देखिए आप तो किसी भी चीज़ में पूछेगा बारह का आठ सही एक बटे तीन परसेंट कितना है? एक। तो याद रखना उस संख्या का उतना परसेंट कहाँ रहता है? ऊपर। अब आप पूछोगे सर हर जगह रहता है, आप चेक कर लीजिए। हमने लिया कि एक बटे ग्यारह कितना है, तो आप कहोगे नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट है। एक बटे ग्यारह कितना है? नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट। तो मैं पूछूं ग्यारह का नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट कितना होगा? एक बार आप चेक कर लीजिए, नहीं तो मैं मौखिक बता सकता हूं एक ही होगा। कैसे? देखिए बच्चे, अब आपसे पूछा जाए ग्यारह का, कितना, नौ सही एक बटे ग्यारह परसेंट, तो ग्यारह नंबर निन्यानवे और एक सौ, निन्यानवे और एक सौ बटे ग्यारह परसेंट हटाएंगे कितना आ जाएगा सौ, सौ से सौ कट गया, ग्यारह से ग्यारह कट गया, तो आपका जवाब होगा एक। तो आप डायरेक्ट भी बता सकते हो ग्यारह का नौ से एक बटे ग्यारह परसेंट कितना होगा एक। तो आपसे पूछा जाए तेरह का सात सही नौ बटे तेरह परसेंट कितना होगा एक, बारह का आठ से एक बटे तीन परसेंट कितना होगा एक। अब ये मत करना एक, संख्या कुछ भी हो सकती है, दो बटे नौ भी तो हो सकती है। तो यहाँ जो भी ऊपर संख्या होती है, जो ऊपर संख्या होती है वो उस संख्या का उतना परसेंट होता है। जो भी यहाँ संख्या होती है उसका इतना परसेंट कौन सा होता है, ये ऊपर वाला। ये चीज़ क्लियर है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ कि इस पर क्वेश्चन किस तरीके से आ सकते हैं। आइए क्वेश्चन देखते हैं। एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिसके पास। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है यदि किसी संख्या में 16 सही दो बटे तीन परसेंट जोड़ दिया जाए तो वह संख्या छप्पन सौ हो जाती है। कोई संख्या थी उसमें 16 सही दो बटे तीन परसेंट जोड़ दिया गया तो वह संख्या छप्पन सौ हो जाती है, तो वास्तविक संख्या ज्ञात करिए। आपसे पूछ रहा है वास्तविक संख्या क्या होगी। तो बच्चे आप एक बात का जवाब दीजिए। पहली बात तो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट कितना होता है तो आपको याद होना चाहिए, नहीं है तो हम एक बार सॉल्व कर ले। सोलह तीन अड़तालीस और दो, तो आप कहोगे पचास बटे तीन और परसेंट हटाएंगे एक बटे सौ, पचास से काटेंगे दो तो ये कितना हो जाएगा एक बटे छः। तो आप कह सकते हो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट कितना होगा, तो आपका जवाब होगा वन बाय सिक्स। कितना होगा वन बाय सिक्स। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? नहीं। अब आप ही सोचिए अगर हम एग्जाम में इतना सॉल्व करने बैठेंगे कितने सेकंड आपके ख़राब हो जाएंगे। इसी तरीके से हर क्वेश्चन में आपको थोड़ा थोड़ा समय सेकंडों का बचाना होगा, तभी आप क्वेश्चन कर पाओगे। अब बच्चे एक बात बताइए, अब उसमें कह रहा है वास्तविक संख्या या मूल संख्या कभी बोल सकता है। तो मैं आपसे क्वेश्चन में कहूँ कि यदि मैंने मूल संख्या मान ली इसको या वास्तविक संख्या मान ली इसको, कि वास्तविक संख्या कौन सी है हमारी, तो वास्तविक संख्या मैंने मान ली छः है। क्या मान ली है? छः। तो वास्तविक संख्या या कभी-कभी बोल देता है मूल संख्या। तो वास्तविक संख्या यदि आपकी छः है तो कह रहा है यदि किसी संख्या में सोलह सही दो बटे तीन परसेंट जोड़ दिया जाए, बच्चे छः का सोलह सही दो बटे तीन परसेंट कितना होता है एक, अभी हमने सोल्व करके देखा था।
तो छः का सोलह सही दो बटे तीन परसेंट मतलब एक, तो उसको क्या कह रहा है, जोड़ दिया जाए। तो वास्तविक संख्या अगर छः मानी है और उसका सोलह सही दो बटे तीन परसेंट मतलब एक जोड़ दिया जाए तो नई संख्या क्या होगी? तो आपका जवाब होगा कि नई संख्या जो भी होगी उसमें आप एक जोड़ दोगे तो नई संख्या कितनी होगी? तो आप कहोगे मूल संख्या अगर हमने यहाँ वास्तविक संख्या छः मान ली, छः का सोलह सही दो बटे तीन परसेंट एक होता है, उसको जोड़ दिया जाए तो नई संख्या कितनी हो जाएगी हमारी? सात। नई संख्या कितनी हो जाएगी? सात। अरे हाँ या ना, ये चीज़ क्लियर है आपकी? तो नई संख्या कितनी हो जाएगी? सात। क्वेश्चन में कह रहा है तो वह संख्या कितनी हो जाती है? छप्पन सौ। तो आप कह सकते हो इसी सात यूनिट की वैल्यू आपके पास बच्चों कितनी आ गई? छप्पन सौ आ गई। कितनी आ गई? छप्पन सौ। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? तो यूनिट इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये रेशो में है। सात यूनिट की वैल्यू छप्पन सौ, तो एक ही कितनी है? तो सात से भाग देंगे, सात अट्ठे छप्पन, तो एक यूनिट बराबर आठ सौ। तो छः यूनिट बराबर कितनी होगी? आपसे वास्तविक संख्या पूछा है, तो छः यूनिट बराबर होगा आठ सौ का इंटू करोगे आठ छः अड़तालीस सौ, कितना होगा? अड़तालीस सौ। और यही मेरा आंसर होगा। ऑप्शन नंबर कौन सा है? सी। ऑप्शन नंबर कौन सा है बच्चे? सी। कोई डाउट है बच्चे? अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरे की तरफ। दूसरा क्वेश्चन सेम टू सेम है, इसी पैटर्न का है। आप एक बार खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए, मैं आपको बताता हूँ। क्वेश्चन में कह रहा है यदि किसी संख्या में चौदह सही दो बटे सात परसेंट, चौदह सही दो बटे सात परसेंट जैसे ही दिखे तो आपके माइंड में क्लिक होना चाहिए कि चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होता है, एक बटे सात। तो जोड़ दिया जाए तो वह संख्या चौंसठ सौ हो जाती है। तो वास्तविक संख्या ज्ञात करिए, पहले क्वेश्चन की तरह ही है। तो देखिए सबसे पहले चौदह सही दो बटे सात परसेंट, जिन बच्चों को अगर नहीं आता मैं एक बार सॉल्व कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, बट आप एग्जाम में सॉल्व नहीं करें, याद कर लें। चौदह सत्ते अंठानवे और दो कितने होते हैं? सौ बटे सात, परसेंट हटाएंगे नीचे कितना आएगा, हंड्रेड से हंड्रेड कट गया तो आप कह सकते हो एक बटे सात। तो आपका मान आ गया चौदह सही दो बटे सात परसेंट बराबर हो गया हमारा एक बटे सात। आप इस बात से सहमत हो। आप ही सोचिए इतना समय अगर वहाँ बचे आए तो कितनी जल्दी सवाल हो जाएगा। कुछ बच्चे देख के क्वेश्चन क्यों बोल लेते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में क्लिक होता है कि चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होता है, एक बटे सात। तो वास्तविक संख्या मानते हैं सात, और सात का चौदह सही दो बटे सात परसेंट एक होता है, उसको जोड़ते हैं तो वो कितनी हो जाती है, आठ, और आठ यूनिट की वैल्यू ये दी रही होती है। इस तरीके से वो आंसर क्लिक कर लेते हैं। तो आपका भी आएगा, पेशेंस रखें, प्रैक्टिस से आएगा। तो आप कहोगे इसमें वास्तविक संख्या, तो मैं आपसे पूछूं वास्तविक संख्या कौन सी है? हमने मान लिया वास्तविक संख्या नीचे वाली मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि उसका फ्रैक्शन हम निकला हुआ होता है हमारा। तो आप कहोगे सात को हमने क्या मान लिया, हमारी वास्तविक संख्या। क्या मान लिया, वास्तविक संख्या। तो बच्चे आपका जवाब होगा वास्तविक संख्या क्या है, वास्तविक संख्या क्या है? तो वास्तविक संख्या है हमारी सात। कितनी है? सात है, सात। सात का चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना है? एक। क्योंकि क्वेश्चन में कह रही थी किसी संख्या, हमने मान लिया वो संख्या सात थी, उसका चौदह सही दो बटे सात परसेंट, तो सात का चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना है? एक। जोड़ दिया जाए तो नई संख्या, नई संख्या कितनी होगी? तो सात में एक जोड़ दिया जाए तो नई संख्या होगी आठ। तो वास्तविक संख्या और नई संख्या का रेशियो कितना हो गया? सात अनुपात आठ। तो बच्चे एक बात का जवाब दीजिए, क्वेश्चन में नई संख्या या वह संख्या कितनी दी गई है? चौंसठ सौ। तो आपका जवाब होगा इसी आठ यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में दी गई है चौंसठ सौ, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? तो आपको उसको कहना पड़ेगा आठ से इसमें डिवाइड देंगे तो अट्ठू अट्ठू चौंसठ, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आठ सौ। अगर एक यूनिट की वैल्यू आठ सौ है तो आपसे कह रहा है वास्तविक संख्या, तो सात यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? तो आप कहोगे आठ सौ का इंटू करेंगे आठ सत्ते छप्पन, ये आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर है आपका ए। बिल्कुल बेसिक से उठाया है, छोटे-छोटे कंसेप्ट से। तो आशा कर रहा हूँ कि ये चीज़ समझ में आ रही है आपको। अब हम चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब थोड़ा क्वेश्चन घुमाया गया है। क्वेश्चन में क्या कह रहा है वो देखिए आप। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यदि किसी संख्या में चौंसठ जोड़ दिया जाता है तो वह संख्या 112% हो जाती है, 112 सही एक बटे दो परसेंट हो जाती है, तो वह वास्तविक संख्या ज्ञात करें। तो बच्चे अब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि मैंने वो चीज़ें क्यों सोल्व करवाई थी, इसको देख के आप क्या कर सकते हो वो आपको आना चाहिए। देखिए आप कहोगे कि सर 112 सही एक बटे दो परसेंट को मैं क्या लिख सकता हूँ? या तो कभी छोटा एग्जाम होगा mp police वगैरह का तो इस तरीके से पूछ सकता है, अगर ऐसा ही लेवल का एग्जाम है तो थोड़ा आपको यूज करा के पूछ सकता है। तो आप कहोगे इसको हम लिख सकते हैं हंड्रेड परसेंट प्लस बारह सही एक बटे दो परसेंट। क्या लिख सकता हूँ? एक सौ बारह सही दो बटे, सॉरी बारह सही एक बटे दो परसेंट, क्योंकि आप जोड़ोगे तो आपके पास यही आ जाएगा। क्लियर है? आपको पता होना चाहिए हंड्रेड परसेंट को मैंने क्या लिखवाया था, तो परसेंट हटाओगे सौ से सौ कट के, तो आप कहोगे हंड्रेड परसेंट बराबर आपने लिखवाया था सर एक। क्या लिखवाया था? एक। और बारह सही एक बटे दो परसेंट, इसको मैं दोबारा सॉल्व कर देता हूँ, बट आपको याद होना चाहिए सभी बच्चों को, बारह सही एक बटे आठ होता है, बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस बटे दो, पच्चीस बटे दो परसेंट हटाएंगे बच्ची कितना आएगा सौ, पच्चीस चौके सौ, चार दूनी आठ, तो आप लिख सकते हो एक बटे आठ। तो क्लियर है वाली चीज़। तो मैं अगर पूछूं बारह सही एक बटे दो परसेंट कितना होगा, तो आप कहोगे एक बटे आठ। इसका एलसीएम लिया जाए तो आप कहोगे आठ एकम आठ और एक नौ, तो आप कहोगे इसको हम लिख सकते हैं नौ बटे आठ। क्या लिख सकते हैं? नौ बटे आठ। तो आप कह सकते हो एक सौ बारह सही एक बटे दो परसेंट बराबर कितना आ गया हमारा, एक सौ बारह सही एक बटे दो परसेंट कितना आ गया, नौ बटे आठ। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ बच्चे कि यदि मूल संख्या आठ थी तो उसमें कुछ जोड़ा जाता है तो वो कितनी हो जाती है, नौ। कितनी हो जाती है? नौ हो जाती है। तो आप कहोगे मूल संख्या अगर आपकी आठ थी तो वो कितनी हो जाएगी, हो गई होगी आपकी अब नौ हो गई होगी। तो आपने इसमें जोड़ा कितना है, तो आप कहोगे मैंने एक यूनिट उसमें जोड़ा है। कितना जोड़ा है? एक यूनिट। मूल संख्या आपकी कितनी थी? आठ थी। मूल संख्या कितनी थी? आठ थी। तो आप कहोगे यदि मूल संख्या आठ थी तो उसमें कुछ जोड़ दिया जाता है तो वो नौ हो जाती होगी। तो उसमें एक सौ बारह परसेंट आप कह सकते हो संख्या कितनी हो जाती है, एक सौ बारह से एक बटे दो परसेंट। तो आप कहोगे मूल संख्या कितनी थी आपकी? आठ। मूल संख्या मतलब वास्तविक संख्या। तो आप कहोगे कि हमारी वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्या कितनी थी? आठ, और जो परिवर्तित संख्या है वास्तविक संख्या आठ थी, ठीक ठीक, उसमें जोड़ा कितना है? एक, और एक यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दी गई है? चौंसठ। एक यूनिट की वैल्यू कितनी दी गई है? चौंसठ है। तो वास्तविक संख्या कितनी होगी? तो आप कहोगे वास्तविक संख्या कितनी थी? आठ यूनिट। तो इसी आठ यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो आप कहोगे एक यूनिट की वैल्यू चौंसठ है तो आठ यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आठ चौक बत्तीस की दो, आठ चौक बत्तीस की दो, कैरी कितनी आ जाएगी? तीन, हासिल कितनी आ जाएगी? तीन, आठ छः अड़तालीस और तीन कितने होते हैं? पाँच सौ बारह। तो आपका आंसर कौन सा होगा? ए। आंसर कौन सा होगा आपका? ए होगा। चीज़ें क्लियर हैं। एक क्वेश्चन हम और करते हैं इसी के ऊपर, देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है यदि किसी संख्या में दो सौ चौदह सही दो बटे सात परसेंट जोड़ दिया जाए, तो आप कहोगे सबसे पहले दो सौ चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होता है? तो बच्चे आपका जवाब होना चाहिए दो सौ चौदह सही दो बटे सात परसेंट को मैं क्या लिख सकता हूं, दो सौ परसेंट प्लस चौदह सही दो बटे सात परसेंट। तो आप कहोगे दो सौ परसेंट प्लस चौदह सही दो बटे सात परसेंट। क्लियर है? दो सौ परसेंट बराबर कितना होता है? तो आपको स्टार्टिंग में बताया था दो सौ परसेंट बराबर बच्चे दो होता है। तो आप कहोगे दो सौ परसेंट की जगह हम दो रख देंगे, चौदह सही दो बटे सात परसेंट अभी सॉल्व करा चुका हूँ, अब सॉल्व नहीं कराऊंगा, आप खुद से करना। तो चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होता है? एक बटे सात, एक बटे सात, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह बटे सात। तो आप कहोगे, या इसका आप लघुत्तम समार्थ भी ले सकते हो कि एलसीएम, तो आप कहोगे सात आएगा, सात दूनी चौदह और एक, तो आप इसको लिख सकते हो कितना आ जाएगा पंद्रह बटे सात। तो आप कह सकते हो कहीं ना कहीं कि दो सौ चौदह सही दो बटे सात परसेंट बराबर कितना है पंद्रह बटे सात, कितना है पंद्रह बटे सात। तो आप कह सकते हो अगर आपकी वास्तविक संख्या, ये आपकी कितनी है वास्तविक संख्या सात होगी, तो बाद में कितनी हो गई होगी वो पंद्रह। तो आप कहोगे वास्तविक संख्या कितनी होगी सात, तब बाद में उसमें कुछ जोड़ा जाता है, कितना जोड़ा जाता है आठ, कितना जोड़ा जाता है आठ, तो वह संख्या कितनी हो जाती है दो सौ चौदह से दो बटे सात परसेंट। तो आप कहोगे वास्तविक संख्या मेरी कितनी है, तो वास्तविक संख्या हमारी है आठ, सॉरी वास्तविक संख्या मेरी है सात, तो इसमें जोड़ा कितना जाता है आठ, आठ अगर इसमें जोड़ा जाता है और आठ यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दी गई है अस्सी के बराबर, तो आठ यूनिट बराबर अगर आपकी अस्सी है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दस, एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा दस। तो वास्तविक संख्या कितनी है सात यूनिट, तो सात यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप कहोगे दस का इंटू करेंगे तो ये कितना आ जाएगा सत्तर। तो ऑप्शन मेरा कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये चीज़ें क्लियर हैं आपकी बच्चे, आपको इतना भी लंबा नहीं करना, इतना लिख के एक स्टेप में ये आ जाएगा और वहीं आप सॉल्व कर सकते थे कि मूल संख्या सात होगी, कितना जोड़ रहे हैं आठ, आठ यूनिट की वैल्यू सत्तर, अस्सी, तो एक की दस, सात की सत्तर। ये आप प्रैक्टिस करना, मुझे समझाना है इसलिए मैं एक एक स्टेप करता हूँ आपकी। क्लियर है? नेक्स्ट, ठीक है, अब यहाँ से टाइप बाय टाइप शुरू हो गए हैं। शानदार क्वेश्चन है, देखिए एक बाल्टी में एक बटे चार भाग पानी भरा जाता है, कितना पानी भरा जाता है एक बटे चार भाग पानी भरा जाता है, तो उसका वजन सोलह सही दो बटे तीन परसेंट बढ़ जाता है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट बढ़ जाता है। यदि भरी हुई बाल्टी का वजन बीस किलो है तो खाली बाल्टी का वजन ज्ञात करिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है, जैसे आपके पास मैं कह सकता हूं ये एक बाल्टी है, ठीक है। अब आपसे कह रहा है इसमें एक बटे चार भाग पानी भरा जाता है, मतलब इसमें कुछ पानी भरा जाता है एक बटे चार भाग। तो कह रहा है बाल्टी का वजन, मतलब इसका वजन सोलह सही दो बटे तीन परसेंट बढ़ जाता है। तो बच्चे एक बात का जवाब दीजिए, जो बाल्टी का वजन है वो किसके कारण बढ़ रहा है? पानी बढ़ने के कारण। जितना आपने जो पानी भरा है उसी के कारण बाल्टी का वजन बढ़ा है, ऐसा तो नहीं कि हवा से बढ़ जाएगा। तो आप कहोगे जितना जो पानी बढ़ रहा है इसके कारण इसमें वजन बढ़ रहा है, ठीक है। तो आप कहोगे बच्चे कि एक लोहे की बाल्टी में एक बटा छः चार भाग पानी भरा, तो आप कहोगे पानी का पानी का एक बटे चार भाग आपने भरा, तो बाल्टी का वजन एक सौ सोलह सही, ए सौ बाल्टी का वजन सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। तो बच्चे मैं आपको बताना चाहूँगा सोलह सही दो बटे तीन परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है, क्योंकि फ्रैक्शन में दी गई। सोलह तीन अड़तालीस और दो कितने होते हैं बच्चे? पचास बटे तीन परसेंट हटाएंगे तो ये हंड्रेड हो जाएगा, पचास दूनी सौ, तीन दूनी छः, तो आपका जवाब होगा एक बटे छः। आपको एक मौखिक याद होना चाहिए कि सोलह सही दो बटे तीन परसेंट कितना होता है, एक बटे छः। अब मैं इसको रब कर देता हूँ, तो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट कितना होता है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट बराबर होगा एक बटे छः। तो आपसे कह रहा है जब उसमें पानी भरा जाता है, जब उसमें पानी भरा जाता है तो बाल्टी का वजन सोलह सही दो बटे तीन परसेंट मतलब एक बटे छः लिख सकता हूँ। सोलह सही दो बटे तीन परसेंट की जगह एक बटे छः, तो कह रहा है बाल्टी का वजन कितना बढ़ जाता है, एक बटे छः। तो वजन किसके कारण बढ़ रहा था, पानी के कारण। तो मैं कह सकता हूँ कहीं ना कहीं ये दोनों आपस में बराबर होंगे। अरे हाँ या ना बच्चों, अगर ये दोनों आपस में बराबर होंगे तो आप कहोगे चार उधर चला जाएगा, छः इधर आ जाएगा। तो आप कहोगे पानी इंटू छः, चार उधर चला गया, या आप इसको चेंज छोड़ देते हैं। आप एक काम करिए, बाल्टी को इसके नीचे ले आइए, तो पानी और बाल्टी इसके नीचे आ गई। तो आप कहोगे ये तो नीचे ही था, छः, चार ऊपर चला जाएगा। क्लियर है? इसका मतलब आप कह सकते हो अगर पानी चार हो लीटर होगा वजन होगा तो बाल्टी का वजन कितना होगा, छः। बाल्टी का वजन कितना होगा, छः। ये चीज़ क्लियर है कि नहीं है कि यदि आपसे पूछा जाए पानी अगर चार है तो बाल्टी कितना वजन कितना होगा, छः यूनिट। पानी का अगर वजन चार यूनिट मान लें तो बाल्टी का कितना होगा, छः यूनिट। अब आपसे क्वेश्चन में दिया गया है भरी हुई बाल्टी का वजन। भरी हुई बाल्टी मानता क्या होगा, भरी हुई बाल्टी का मतलब होता है उसमें पानी भी होगी और बाल्टी का वजन भी होगा। तो मैं भरी हुई बाल्टी पूछूंगा कि भरी हुई बाल्टी का वजन कितना होगा, भरी बाल्टी तो आप कहोगे भरी बाल्टी कितनी होगी, छः और चार दस यूनिट, दस यूनिट। क्लियर है। क्वेश्चन में इसी दस यूनिट की वैल्यू कितनी दी गई है, बीस किलो। कितनी दी गई है, बीस किलो। तो आप कहोगे इसी दस यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में दी गई है बीस किलो। ठीक है, तो आप कहोगे एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, दो। अगर एक यूनिट बराबर दो हो जाएगा तो आपसे पूछ रहा है खाली बाल्टी, तो खाली बाल्टी कितनी है हमारी, छः। तो आप कह सकते हो इसी छः यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, छः यूनिट की वैल्यू की कितनी हो जाएगी, तो आप कहोगे एक यूनिट की वैल्यू अगर दो है तो छः यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे बारह। कितना हो जाएगा, बारह। ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी। ऑप्शन नंबर कौन सा है हमारा, बी है। ये चीज़ें क्लियर हैं बच्चे। ये कोशिश की गई है कम से कम समय में और कंसेप्ट के साथ। मैथ में कोई ट्रिक नहीं होती, वो एक कंसेप्ट होता है, वो कंसेप्ट नहीं बता के डायरेक्ट आपको ट्रिक पकड़ा देते हैं। तो कोशिश किया करो कि आप कंसेप्ट सीखें, ना कि ट्रिक। अब मैं आपसे बोल दूँ इसको उल्टा कर दो सीधा कर दो, क्यों कर दें हम, मैथ है भाई, ये आपको दिखना चाहिए, ये रटना नहीं है कि इसके इसका इंटू कर दो, इसका क्यों कर दें हम, ये चीज़ पूछा करिए आप। ये चीज़ क्लियर है आपकी, ठीक। अब हम चलते हैं इसी तरीके का एक क्वेश्चन और देखते हैं। आप इस क्वेश्चन को खुद से करने की कोशिश करिए, खुद से करने की कोशिश करिए। चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होता है, एक बटे सात। ये मैंने करा दिया है बच्चे। देखिए अब आप कहोगे इसी तरीके का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कह रहा है एक लोहे की बाल्टी का जब मैं जब एक बटे तीन भाग पानी भरा जाता है, कितना भाग, एक बटे तीन भाग पानी भर रहे हैं, तो आप पानी कितना भर रहे हो, एक बटे तीन भाग। ये चीज क्लियर है? हाँ भैया, एक बटे तीन भाग पानी भरा जाता है तो उसका वजन, मतलब किसका, बाल्टी का वजन चौदह सही दो बटे सात परसेंट बढ़ जाता है। तो बाल्टी का वजन क्यों बढ़ा होगा, पानी के कारण। किसके कारण, पानी के कारण। और आपको पता है चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होता है, तो अभी बताया था चौदह सत्ते अंठानवे और दो सौ, कितना होगा, सौ। चौदह सत्ते अंठानवे और दो, तो आपका जवाब होगा सौ बटे सात। परसेंटेज हटाएंगे तो फिर से सौ, सौ से सौ कट गया तो कितना हो जाएगा, एक बटे सात। तो आपसे कहीं पूछा जाए चौदह सही दो बटे सात परसेंट कितना होता है, तो आपका जवाब होगा एक बटे सात होगा। चीज़ क्लियर है, तो आप याद रखना एक बटे सात। तो आपसे कह रहा है बाल्टी का वजन चौदह सही दो बटे सात परसेंट, चौदह सही दो बटे सात परसेंट मतलब एक बटे सात। तो आप कहोगे बाल्टी का कितना है, एक बटे सात भाग बढ़ जाता है। तो मैं कहूँगा ये बाल्टी का एक बटे सात भाग क्यों बढ़ा, इसी पारिण के कारण। तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहाँ से पानी और बाल्टी इसके नीचे आएगा, तो आप कहोगे कितना होगा, तो सात इसके नीचे था, तीन इसके ऊपर चला जाएगा। तो आप कह सकते हो कहीं ना कहीं कि पानी अगर तीन होगा तो बाल्टी कितनी होगी, सात होगी। कितनी होगी, सात होगी। क्वेश्चन में कह रहा है यदि भरी बाल्टी का वजन तीस किलो है, भरी बाल्टी का वजन तीस किलो है तो भरी बाल्टी कितनी होगी। मैं आपसे पूछूं भरी बाल्टी कितनी होगी, तो पानी और बाल्टी दोनों का वजन ऐड करेंगे, सात और तीन दस यूनिट, कितनी होगी, दस यूनिट। और क्वेश्चन में इसी की वैल्यू कितनी दी गई है, तीस। तो आप कहोगे इसी दस यूनिट की वैल्यू कितनी दी गई है, तीस। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, तीन। अगर एक यूनिट की वैल्यू तीन है, आपसे पूछ रहा है खाली बाल्टी का वजन कितना है, खाली बाल्टी कितनी थी, सात। तो इसी सात यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो सात का इंटू एक यूनिट की वैल्यू तीन है तो सात की कितनी हो जाएगी, सात तिया इक्कीस। ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा। क्लियर है चीज़ें बच्चे, कोई डाउट है क्या? कोई डाउट हो तो आप देख सकते हो दोबारा रिपीट करके इनको। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सात, ये भी अब नए टाइप के क्वेश्चन आते हैं जिसमें मिक्स होते हैं, वो देखते हैं। तो बच्चे इन क्वेश्चन की खासियत ये है, मैं आपको एक बार बताना चाहूँगा बेसिक से, और फिर आपको बताऊँगा कि आप एग्जाम में किस तरीके से इनको करेंगे। इनके दो तरीके हैं, पहले आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर करूँगा, फिर आपको डायरेक्ट करने का एक तरीका बताऊंगा, तो आप एग्जाम में कम समय में कर सकते हैं। हम दो क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक से करके देखेंगे और फिर आपको बताऊंगा एग्जाम में किस तरीके से करना है, ठीक है। आपसे कुछ क्वेश्चन में कह रहा है पचास किलो के रेत और सीमेंट के मिश्रण में, एक आपके पास कोई बर्तन है, उसके अंदर रेत है और सीमेंट का मिश्रण है। क्या क्या है, एक तो आपके पास रेत है और एक आपके पास सीमेंट है, ठीक है। क्वेश्चन में कह रहा है सीमेंट के मिश्रण में 45% सीमेंट है, 45% आपकी सीमेंट है। और तो अगर ये बताइए टोटल कितना होता है, 100%, टोटल कितना होगा 100%, उसमें से 45% सीमेंट है तो बाकी क्या होगी आपकी रेत। तो 100 में से 45% ये है, तो बाकी आपके पास क्या होगी, रेत। तो मैं रेशो बोल सकता हूँ इस तरीके से होगा, ठीक है। फिर कह रहा है उसमें कितनी रेत और मिलाई जाए कि सीमेंट की प्रतिशतता 10% हो जाए। सीमेंट कितना हो जाए, 10% हो जाए। तो अगर सीमेंट 10% है तो रेत कितनी हो जाएगी, 90 हो जाएगी। रेत कितनी हो जाएगी, 90 हो जाएगी। अब बच्चे एक बात का आप जवाब दीजिए, क्या मैं इनको रेशो बोल सकता हूँ? नहीं बोल सकता। रेशो मतलब ये होता है जब तक संख्या कट कट नहीं जाए, मतलब इस तरह काटते जाओ कि एक संख्या का ऐसा रूप आया कि वो नहीं कटे, लेकिन ये तो कट सकती हैं। तो आप कहोगे 5 से इसको काटेंगे, पाँच राम पैंतालीस, और 5 से इसको काटेंगे 11, और दस से इसको काटेंगे, दस एकम दस, दस नब्बे, नब्बे हो जाएगा। तो आप कहोगे कि हमारे पास रेत और सीमेंट का, रेत और सीमेंट का रेशो कितना होगा, तो आपका जवाब होगा ग्यारह अनुपात नौ, और ये कितना हो जाएगा नौ अनुपात एक। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है क्या? हमने कुछ नहीं किया, जो क्वेश्चन में दिया था वो लिखा, उसके बाद ये रेशो में डाल दिया। ये हमारा क्वेश्चन में दिया ही था, अभी तक हमने सॉल्व ही नहीं किया इसको। तो अब बच्चे एक बात का जवाब दीजिए आप ही लोग, हम इसमें मिला क्या रहे हैं? तो आप कहोगे हम इसमें मिला रहे हैं रेत। क्या मिला रहे हैं? रेत। तो जो चीज़ मिलाई जाएगी वही चीज़ तो घटेगी या बढ़ेगी, बात समझ रहे हो? जैसे मैं बोलूँ एक रूम में, जैसे एक क्लास है, एक क्लास में तीस लड़कियाँ हैं, ठीक है, चालीस लड़के हैं। अब मैंने बोला एक क्लास में तीस लड़कियां हैं, चालीस लड़के हैं, मैंने कहा दस लड़के और आ जाएं, तो लड़कियों की संख्या घटेगी कि बढ़ेगी? तो आप कहोगे लड़कियों की संख्या तो ना तो घटेगी ना बढ़ेगी, वो क्या रहेगी? फिक्स रहेगी। बात समझ रहे हो? बस परसेंटेज उसका चेंज हो सकता है। बात समझ रहे हो? पहले चालीस लड़कों पर तीस लड़कियां थीं, फिर आप कहोगे पचास लड़के हो गए, अब तीस लड़कियां हैं, तो परसेंटेज चेंज हो सकता है, संख्या चेंज नहीं हो सकती। ये चीज़ क्लियर है? तो इसी तरीके से जब मैं इसमें रेत मिला रहा हूँ, मिला क्या रहा हूँ? रेत मिला रहा हूँ, तो सीमेंट को क्या रहना चाहिए? बराबर। तो आप कहोगे इसमें रेत मिला रहा हूँ तो सीमेंट क्या रहेगी हमारी? बराबर रहनी चाहिए। तो इसको बराबर करने के लिए आप कहोगे इसमें एक का गुणा कर दीजिए और इसमें नौ का गुणा कर दीजिए, या इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया करो, तो ये दोनों नौ नौ बन जाने चाहिए। तो आप कहोगे देखो ये नौ बन जाएगा इधर से, तो आप कहोगे जब इसमें इंटू करेंगे तो आपके पास रेत और सीमेंट का रेशो क्या होगा, तो एक का इंटू करेंगे तो ये आपके पास ग्यारह है और ये आपके पास नौ रहेगा। नौ का इंटू करेंगे तो ये कितना हो जाएगा इक्यासी, और ये कितना हो जाएगा आपका ये इक्यासी और ये आपका नौ। अब आप कह सकते हो हमारा रेशो सही है, क्योंकि रेत हम मिला रहे हैं, सीमेंट नहीं मिला रहे हैं। सीमेंट पहले भी नौ थी, अब भी नौ है। ये चीज़ क्लियर है आपकी, कोई डाउट तो नहीं है। अब आप पूछोगे टोटल कितना है, ग्यारह और नौ कितने हैं, ये बीस, ग्यारह और नौ ये कितने हैं बीस, टोटल कितना है बीस। तो आप कहोगे अगर बीस लीटर का आपके पास मिश्रण होता तो नौ लीटर सीमेंट होती, ग्यारह लीटर क्या होती है आपके पास रेत होती। ठीक है, ये तो रेशो के हिसाब से। क्या ये रियल है? रियल नहीं है। रियल हमको क्वेश्चन में दिया गया कितना पचास। ठीक है, और आपसे पूछ क्या रहा है कितनी रेत मिलाई जाए, तो आपका वो रेत पहले कितनी थी, तो आपका जवाब होगा सर रेत तो पहले ग्यारह थी, अब कितनी है इक्यासी, इसका मतलब कितनी मिलाई है सत्तर, कितनी मिलाई है सत्तर। ये चीज़ भी क्लियर है, हमें इसी की वैल्यू तो निकालनी है। तो आपको इस क्वांटिटी पहले कितनी थी आपकी, शुरुआत में कितनी है, ये मैं पूछूं आपसे तो इसमें बीस यूनिट है, लेकिन रियल में कितनी है आपकी पचास, रियल में कितनी है पचास। तो आप बोलोगे इसी बीस यूनिट की वैल्यू कितनी है हमारे पास, पचास। एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो बीस इसके नीचे जाएगा, बीस इसके नीचे जाएगा, तो पचास, तो कितनी हो जाएगी एक यूनिट की वैल्यू, तो आपका जवाब होगा पाँच बटे दो। अगर एक यूनिट की वैल्यू पाँच बटे दो है, हमें निकालनी कितनी है, सत्तर यूनिट की, तो आप कहोगे सत्तर यूनिट, क्योंकि सीमेंट कितनी बढ़ रही है, एक ग्यारह से इक्यासी और इसका मतलब सत्तर मिला, तो सत्तर यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप कहोगे सत्तर इंटू पाँच बटे दो, दो से काटेंगे कितना आएगा पैंतीस, पचम पच्चीस की पाँच, कैरी दो, पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह। ऑप्शन कौन सा है, तो आप कहोगे ऑप्शन मेरा है बी। ऑप्शन कौन सा है, बी। बच्चे ये तो था आपके बेसिक तरीका समझने के लिए। अगर आप एग्जाम में इतना बड़ा क्वेश्चन करोगे तो आप ही बताइए समय आपके पास क्या इतना है, समय का अभाव है और हमें कम से कम समय में करना है। अगर आप इतना समय लेके क्वेश्चन सॉल्व भी कर लिए तो आप एग्जाम में कई लोगों जो सिलेक्शन वाले उनसे पीछे रह जाओगे। हमें मन को खुश नहीं करना, ना कि एग्जाम में सॉल्यूशन दिखाना है, हमें कम समय में अपने आंसर निकालने, क्योंकि टिक करने वाले क्वेश्चन है। तो इस तरीके से नहीं करना, समझाने के लिए मैंने आपको ये समझा दिया किस तरीके से करना है, एक बार आप उसको देख लीजिए। अब एक बात का आप जवाब दीजिए, आप इसमें मिला क्या रहे हैं, मिला क्या रहे हैं, तो आप कहोगे हम मिला रहे हैं रेत। क्या मिला रहे हैं, रेत। तो आप एक बात का जवाब दीजिए, रेत और सीमेंट का मिश्रण है, रेत अगर आप मिला रहे हैं तो सीमेंट बढ़ेगी या घटेगी, तो आपका जवाब होना चाहिए सीमेंट ना तो घटेगी, ना तो घटेगी ना बढ़ेगी। सीमेंट क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। कांस्टेंट रहेगी कि नहीं रहेगी, कांस्टेंट मतलब अपरिवर्तित रहेगी। ठीक है सर, तो इसी कंसेप्ट पे पहले मैं एक छोटा सा कंसेप्ट समझा दूं, फिर आपको क्वेश्चन कराता हूं। यदि मैं बोलूं कि मेरा, या मैं बोलूं एक्स का, एक्स का तीस परसेंट, एक्स का तीस परसेंट बराबर है वाई के पचास परसेंट। एक एग्जाम्पल समझा रहा हूं, ना कि कोई कंसेप्ट है ये, याद रखना ये कंसेप्ट है, कोई सॉल्यूशन नहीं करा रहा हूं। तो आप कहोगे एक्स का तीस परसेंट बराबर है वाई के पचास परसेंट के बराबर है। तो आप कहोगे सर परसेंटेज से परसेंटेज काट देंगे हम, परसेंटेज से परसेंटेज, जीरो से जीरो। तो आप कहोगे एक्स अपॉन वाई कितना आ जाएगा हमारा पाँच बटे तीन। तो एक्स अगर पाँच है तो वाई कितना होगा तीन, या आप बोल सकते हो एक्स अनुपात वाई कितना हो जाएगा पाँच अनुपात तीन। ये चीज़ क्लियर है कि नहीं है? किसी को कोई डाउट है क्या? मैं इसका यूज करूंगा इसी कंसेप्ट का, इसलिए आपको बता रहा हूं। आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हो, कि अगर आप कहोगे कि इस तरीके का अगर मैं इतना भी नहीं करूँगा, आप कहोगे इसका तीस परसेंट, चलो ठीक है भैया तीस परसेंट बराबर है किसके, पचास परसेंट है, इसका रेशो क्या होगा, तो आप कहोगे इसको पलट दिया करो, पलट देंगे तो ये कितना हो जाएगा पचास परसेंट, ये कितना हो जाएगा आपका तीस परसेंट। तो परसेंटेज से परसेंटेज काट दिया, जीरो से जीरो, तो रेशो कितना हो जाएगा पाँच अनुपात तीन। तो आप तीन स्टेप में भी कर सकते हो। तो आप बोल सकते हो पहले कितना होगा ये पाँच, बाद में कितना हो गया तीन, क्योंकि एक्स की वैल्यू पाँच, वाई की वैल्यू तीन। तो ये I hope ये कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा, कोई दिक्कत तो नहीं है इसके अंदर। तो इसी कंसेप्ट के साथ हम इसी क्वेश्चन को करेंगे। आप कहोगे सर इसको क्वेश्चन का यूज होगा, बिल्कुल होगा इसी कंसेप्ट का। देखिए अब एक बात का जवाब दीजिए, इसमें आप रेत मिला रहे हो, क्या मिला रहे हो, रेत। आपने मिलाया क्या है इसके अंदर, रेत, रेत मिला रहे हो। दोबारा कर देते हैं बच्चे, आप कहोगे इसके अंदर मैं रेत मिला रहा हूं, तो एक बात बताइए, रेत मिला रहा हूं तो अपरिवर्तित, अपरिवर्तित क्या रहेगा, कांस्टेंट क्या रहेगा, सीमेंट। सीमेंट पहले कितनी थी, पैंतालीस परसेंट। पहले जो मिक्सचर था, मिक्सचर था जिसमें सीमेंट कितनी थी, पैंतालीस परसेंट। पहले वाले मिक्सचर में सीमेंट कितनी है, पैंतालीस परसेंट। और बाद में जब सीमेंट कह रहा है कितनी हो गई, दस परसेंट। कितनी हो गई, दस परसेंट। तो अभी आपको बताया था बाद में सीमेंट कितनी हो गई उस मिश्रण में, दस परसेंट। तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। आप कहोगे सर मिश्रण, जैसे जो मिश्रण था ना आपका रेत और सीमेंट का जो मिश्रण है उसको मैं ले लेता हूँ एम वन। पहले वाले मिश्रण में, पहले वाले मिश्रण में, दो मिनट रुकिए जरा, पहले वाले मिश्रण, मिश्रण मतलब एम वन से डिनोट कर रहा हूँ, जो आपका मिश्रण है वो किससे डिनोट करते हैं हम, एम वन से। जो आपका मिश्रण है पहला वाला, तो उसको एम वन है, उसमें आपके पास कितनी थी सीमेंट की मात्रा, पैंतालीस परसेंट। कितनी थी, पैंतालीस परसेंट। अब आपसे क्वेश्चन में कह रहा है कि बाद में सीमेंट की मात्रा कितनी हो जाए, दस परसेंट। दोबारा जो मिश्रण बचेगा एम टू, उसमें कितनी हो जाए, दस परसेंट। तो सीमेंट तो हमने ना मिलाई है ना कुछ किया है, तो सीमेंट क्या रहेगा, बराबर रहेगा। तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो आप कह सकते हो बच्चों परसेंटेज से परसेंटेज काट दिया, पाँच नाम पैंतालीस, पाँच दूनी दस। तो आप कह सकते हो एम वन और एम टू इसके नीचे आ गया।
तो आप कह सकते हो ये दो है और नौ इसके नीचे जाएगा। तो पहले अगर मिश्रण दो होगा, पहले मिश्रण कितना होगा दो, तो बाद में कितना होगा नौ। तो आप एक बात बताइए, पहले मिश्रण कितना था आपका पचास, पहले मिश्रण कितना था पचास, और आपने इसमें मिलाया कितना है सात, मिलाया कितना है सात। तो आप कह सकते हो पहले कितना था पचास, तो दो यूनिट की वैल्यू आपके पास कितनी है पचास, तो एक यूनिट की वैल्यू आपके पास कितनी होगी, तो दो से इसमें डिवाइड देंगे तो कितनी हो जाएगी पच्चीस, दो से इसको काटेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस, तो एक यूनिट की वैल्यू पच्चीस है। आपसे कह रहा है कितनी रेत मिलाई गई, रेत कितनी मिलाई थी सात, अगर रेत आपकी सात मिलाई थी तो इसी सात यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप कहोगे पच्चीस का इसमें इंटू कर देंगे क्योंकि एक यूनिट की वैल्यू पच्चीस है, तो सात यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी एक सौ पिचहत्तर हमारा आंसर हो जाएगा। आपको एग्जाम में इस तरीके से करना है बच्चे। क्लियर है सारी चीज़ें, कोई दिक्कत है? अब आप एक चीज़ और याद रखें, हम इतनी भी स्टेप नहीं करेंगे, इसमें कन्फ्यूजन हो सकती है, इसको और इस पर स्टेप कम करने के लिए ध्यान रखें। आप क्या बता देता हूँ, आप एक चीज़ और याद रखेंगे बच्चे, मैं इसलिए बता रहा हूँ हर क्वेश्चन को हमको दो तीन तरीके से करना है। आपसे कह रहा है सीमेंट आपकी बदलेगी नहीं, तो पहले सीमेंट आपकी कितनी थी पैंतालीस परसेंट, बाद में कितनी हो गई सीमेंट दस परसेंट, तो ये तो अनचेंज है, कोई चेंज होगी नहीं, तो ये दोनों आपस में क्या है बराबर, पहले भी जितनी सीमेंट थी बाद में भी कितनी होगी बराबर होगी। तो आप कहोगे इसको रेशो में करना तो चेंज कर दिया करो, पलट दिया करो, तो आप कहोगे दस परसेंट और ये पैंतालीस परसेंट, तो आप कहोगे भैया कि हम परसेंटेज से परसेंटेज काट देंगे, पाँच नाम पैंतालीस, पाँच दूनी दस। तो एक बात बताइए, पहले अगर आपका दो था मिश्रण, अब कितना है नौ, तो कितना बढ़ रहा है, बढ़ मिलाया जा रहा है इसमें सात, मिलाई क्या थी हमने रेत, तो पहले कितना था आपका मिश्रण पचास, तो आप कहोगे इसी दो यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई आपके पास पचास, एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई आपके पास पच्चीस, एक यूनिट की वैल्यू पच्चीस है। आपसे कह रहा है कितनी रेत मिलाई गई, रेत मिलाई कितनी है बच्चे इसमें सात, तो आप कह सकते हो इसी सात यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, तो आप कहोगे पच्चीस इंटू सात करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक सौ पचहत्तर और हमारा आंसर। आप इस तरीके से करिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी बच्चे। हमने तीनों तरीके से देखा है, स्टेप इसमें कम हो रही हैं तो हम इसी से करेंगे, ठीक है ना बच्चे। तो आप ध्यान, नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं अब करूंगा लास्ट वाली स्टेप से। आई होप सारे लोग इस चीज़ को आप समझोगे। देखिए बच्चे क्वेश्चन में कह रहा है साढ़े चार सौ किलो की चीनी और पानी का मिश्रण है। साढ़े चार सौ किलो का चीनी और पानी का मिश्रण है। अब बस आपको पकड़ना क्या है, कौन सी चीज़ मिलाई जा रही है तो कौन सी अपरिवर्तित मतलब कांस्टेंट रहेगी। तो आपसे कह रहा साढ़े चार सौ किलो के चीनी और पानी के मिश्रण में बीस परसेंट चीनी है, तो उसमें कितने किलो चीनी मिलाई जाए, कितने किलो चीनी मिलाई जाए। मिला क्या रहे हैं चीनी, कि चीनी की मात्रा पच्चीस परसेंट हो जाए। बच्चे एक बात बताइए, आप मिला क्या रहे हैं चीनी, तो कौन सी चीज अपरिवर्तित या कांस्टेंट रहेगी, तो आप कहोगे पानी। तो पानी पहले कितना था, बीस परसेंट। पानी पहले कितना था, बीस परसेंट। बाद में कितना है, तो आप कहोगे बाद में चीनी अगर पिचहत्तर है तो पानी कितना होगा, पिचहत्तर पर। बाद में चीनी अगर पच्चीस परसेंट है तो आप कहोगे पानी, ओहो सॉरी बच्चे, बीस परसेंट चीनी नहीं, इसमें क्या कह रहा है बीस परसेंट चीनी है तो पानी कितना होगा, अस्सी परसेंट। पानी कितना होगा हमारा, अस्सी परसेंट, सॉरी। तो आप कहोगे बीस परसेंट चीनी तो पानी कितना होगा, अस्सी परसेंट। बाद में कह रहा है पच्चीस परसेंट चीनी है तो पानी कितना होगा, पिचहत्तर परसेंट। बाद में कह रहा है कितना होगा पानी, पच्चीस परसेंट। तो पानी तो मिलाया नहीं है तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो बराबर होंगे तो रेशियो क्या हो जाएगा, पलट देंगे इनको, तो आप कहोगे पचहत्तर और ये आपका अस्सी। तो आपको मालूम है परसेंटेज से परसेंटेज हम काट देंगे और पाँच से काटेंगे ये सोलह आ जाएगा, पाँच से काटेंगे ये कितना आ जाएगा, पंद्रह। तो पहले अगर मिश्रण पंद्रह था, अब कितना हो गया, सोलह। कितना मिलाया है इसमें, तो आप कहोगे मिलाया क्या था, चीनी। वो कितनी मिलाई है, एक यूनिट। कितनी मिलाई है, एक यूनिट। अब एक बात है, शुरुआत में मिश्रण कितना था आपका, साढ़े चार सौ किलो। तो आप कहोगे पंद्रह यूनिट की वैल्यू हमारे पास कितनी है, साढ़े चार सौ। पंद्रह यूनिट की वैल्यू साढ़े चार सौ के जी के बराबर है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, तो पंद्रह से डिवाइड देंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस जीरो। तो एक यूनिट की वैल्यू अगर आपके पास तीस है तो क्वेश्चन में पूछा गया है बताइए कितने किलो चीनी मिलाई गई थी, तो चीनी मिलाई कितनी है, एक, और एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास कितनी है बच्चे, तीस है। तो हमारा आंसर कितना आएगा, तीस के जी। आपका ऑप्शन कौन सा है बच्चे, बी। इसलिए कहा कि पहला वाला क्वेश्चन मैंने पूरा डीपली समझा दिया कंसेप्ट के साथ। अब क्वेश्चन देखिए आपके सेकंडों में, आप कहीं भी पढ़े हो एक बार एक कंसेप्ट देखिए, आपको फ़ायदा मिलेगा, कम से कम समय में आप कर पाओगे सॉल्व। नेक्स्ट चलते हैं इसी तरीके का एक और क्वेश्चन।
आप देखोगे बुकों में भी इसके बड़े से बड़े सॉल्यूशन करके दिए गए हैं, बच्चे डर जाते हैं, बच्चे ना डरे। मैथ एक सिंपल सा एक विषय है, बस इसको अगर आप समझोगे तो आपको आसान लगेगा, समझोगे नहीं तो सबसे बुरा सब्जेक्ट यही है। आइए question number nine, question number nine क्या कह रहा है हम पढ़ लेते हैं एक बार। क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है एक नमक और पानी का मिश्रण है। किसका? नमक और पानी का मिश्रण में पाँच परसेंट नमक है, नमक की मात्रा है। यदि उसमें सौ लीटर पानी मिलाया जाए, मिला क्या रहे हैं? पानी, तो अपरिवर्तित क्या रहेगा? नमक। ये बात दिमाग में आप लेके चलना। तो पानी निकाल लिया जाए, सौ लीटर पानी निकाल लिया जाए या कुछ भी कर दिया जाए, चेंज पानी कर रहे हैं तो कह रहे निकाल लिया जाए तो नमक पंद्रह परसेंट हो जाता है। आप एक बात बताइए, पानी से छेड़छाड़ की है तो पानी बदलेगा या घटेगा? नमक तो नहीं घटेगा। तो एक बात बताइए, पाँच परसेंट नमक पहले था, पाँच परसेंट नमक पहले था, ठीक है, बाद में नमक कितना हो रहा है? पंद्रह परसेंट। तो आप कहोगे नमक तो भैया हमने ना डाला है, उसमें कुछ किया ही नहीं, हमने तो पानी डाला था, तो नमक क्या होगा? बराबर होगा। अब इनका रेशो क्या होगा? तो आप कहोगे पलट दो सर, परसेंटेज से परसेंटेज हम यहीं काट दे रहे हैं, परसेंटेज से परसेंट हमने यहीं काट दिए, या नीचे काट देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, नीचे काट देंगे। तो आप कहोगे पलट दिया जाए तो ये कितना हो जाएगा? पाँच परसेंट। अब एक बात बताइए, परसेंटेज से परसेंट, पाँच एकम पाँच, पाँच दिया पंद्रह। तो आप कहोगे पहले अगर आपके पास मिश्रण तीन था, अब कितना हो गया? एक यूनिट। कितना निकाल लिया गया है? दो। निकाला क्या था हमने? पानी। इसका मतलब पानी कितना निकाला गया होगा? दो यूनिट। अब आप एक बात बताइए, क्वेश्चन में क्या दिया गया है? सौ लीटर पानी निकाला गया था, निकाला कितना गया गया था? दो। इससे पहले वाले क्वेश्चन में प्रारंभिक मात्रा दी गई होती है, तो दो यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दी गई है हमारे पास? सौ। एक यूनिट की वैल्यू कितनी है? तो दो से इसमें डिवाइड देंगे, कितनी हो गई? पचास। अगर एक यूनिट की वैल्यू पचास, तो आपसे कह रहा है प्रारंभिक मिश्रण, प्रारंभिक कौन सा होता है बच्चे? ये वाला। तो आपसे पूछा जा रहा है प्रारंभिक मिश्रण कितना है, तो तीन यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आप कहोगे एक की पचास है तो तीन की कितनी होगी? पचास दिया डेढ़ सौ, कितनी होगी? डेढ़ सौ। ऑप्शन कौन सा है? बी। अगर प्रारंभिक की जगह पूछता नई जो बनी है दूसरी वाली, तो आप कौन किससे निकालते? इससे। ठीक है बच्चे, ये आपका नौवां क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं, दसवां। इसी तरीके का क्वेश्चन है बच्चे, सभी लोग आंसर निकालिए। देखिए बारह लीटर के अम्ल और पानी के मिश्रण में कितना लीटर पानी निकाल लिया जाए? भैया निकाल क्या रहे हैं हम? पानी। छेड़छाड़ किससे किया है हमने? पानी से किया है, अम्ल से नहीं किया है।
कह रहा है कि अम्ल की प्रतिशतता 30% से बढ़कर कितनी हो जाए, 40% हो जाए। बच्चे इस क्वेश्चन में भी मैं बताना चाहूँगा, हमने पानी से छेड़छाड़ की है, अम्ल से नहीं की है। तो कौन सी चीज़ कांस्टेंट रहेगी, अम्ल। तो आप कहोगे अम्ल पहले कितना था, अम्ल पहले आपका 30% था और बाद में कह रहा है कितनी हो जाए, 40। तो अम्ल से तो हमने छेड़छाड़ की नहीं है, हमने पानी से की है, तो ये दोनों क्या होंगे आपस में बराबर। रेशियो चेंज करेंगे तो क्या करते हैं, पलटते हैं। क्यों पलटते हैं, मैंने कंसेप्ट समझा दिया था पहले वाले क्वेश्चन में इसके। तो आप कहोगे ये 40% और रेशियो ये कितना हो जाएगा, 30%। तो आप कहोगे परसेंटेज से परसेंटेज, जीरो से जीरो, तो आप कहोगे पहले अगर 4 था अब कितना होगा, 3 होगा। कितना होगा, 3। कितना निकाला गया है, 1। तो आप कहोगे निकाला क्या था उसमें से, पानी निकाला गया था, ठीक है। अब उसमें कह रहा है 12 लीटर के पानी और अम्ल के मिश्रण में, इसका मतलब प्रारंभिक मात्रा हमको दी गई है, तो इसी 4 यूनिट की वैल्यू कितनी दी गई है, 12। तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, 3। और आपसे कह रहा है कितना पानी निकाला, पानी निकाला कितना था, 1, तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 3। तो हमारा आंसर हो जाएगा 3 लीटर के बराबर। ऑप्शन कौन सा है हमारा, सी। ऑप्शन कौन सा है हमारा, सी। ये चीज़ क्लियर है आपकी। इसी तरीके से क्वेश्चन करोगे तो बच्चे आपका समय भी बहुत बचेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए बच्चे, आपसे क्वेश्चन में कहा जा रहा है 20 लीटर के ताज़े तरबूज में, 20 लीटर के ताज़े तरबूज में 96% पानी है। एक दिन बाद जब उसे सुखाया जाता है, मतलब कहीं रखा जाएगा, तो उसमें से पानी ही उड़ता है, याद रखना। एक दिन बाद 95% पानी शेष रह जाता है, तो तरबूज का वर्तमान वजन ज्ञात करिए। मुझे एक बात बताइए, जैसे एक तरबूज आप लेके आए, ठीक है, उसमें 96% आपका, 96% आपका क्या है, पानी। तो आप कहोगे जो तरबूज लाते हैं, जो खाने का होता है वो गूदा सा होता है, उसको फल कहते हैं, आप पल्प कहते हैं। तो आप कहोगे 96% पानी टोटल 100% होता है, इसका मतलब 4% क्या होगा आपका, वो गुद्दा होगा, गुदा कुछ भी कहते हैं, वो फल के अंदर होता है ना खाने वाला, उसको गुदा या पल्प भी बोलते हैं, जो भी आप समझ लेना, खाने वाला जो गुदा होता है, ठीक है बच्चे। अब आपसे कह रहा है एक दिन बाद, एक दिन बाद जब हम उसे रखते हैं तो उसमें से क्या उड़ जाता है, तो आप फल तो नहीं उड़ता, उसमें से पानी उड़ जाता है वाष्पोत्सर्जन की क्रिया से, जो धूप वगैरह मिलती है कहीं भी तो पानी उसमें से सूखने लगता है। तो याद रखना, जब ये दूसरा आपका दो एक दिन बाद फल देगा तो अब उसमें पानी कितना रह गया, 95% आपका पानी रह गया, तो गूदा कितना होगा? तो आप कहोगे पाँच परसेंट आपका गूदा होगा। ठीक है, मुझे एक बात का जवाब दीजिए बच्चे, जब आपने फल को रखा होगा तो उसमें से गूदा तो नहीं उड़ा होगा, उसमें से उसका पानी उड़ जाता है। तो आप कौन सी के बाष्पोषण की जो क्रिया होती है उससे पानी खींच लेता है वो। आप कोई भी फल लाना रख दो तो सूखने लगता है, तो उसमें से पानी उड़ने लगता है। तो आप याद रखना, हमने चेंज क्या किया है? पानी। क्या किया है चेंज? पानी। गूदा चेंज होगा क्या? नहीं होगा, वो अपरिवर्तित रहेगा। कौन सी चीज़ कांस्टेंट रहेगी? गूदा की। तो आप कहोगे पहले कितना था इसमें? चार परसेंट, इसमें कितना है आपका? पाँच परसेंट। ये दोनों आपस में क्या होंगे? बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि ये तो उड़ते ही नहीं है, पानी उड़ता है उसमें से। तो आप कहोगे रेशो क्या होगा? तो आप कहोगे पाँच परसेंट, पाँच परसेंट और ये चार परसेंट। आप कहोगे परसेंटेज से परसेंटेज काट दिया तो रेशो क्या हो गया? पाँच अनुपात चार। रेशो क्या हो गया? पाँच अनुपात चार। याद रखना, रेशो क्या हो गया? पाँच अनुपात चार। अब एक बात बताइए, पहले अगर पाँच था तो अब चार है, कितना उड़ा उसमें से? एक उड़ा है। मुझे एक बात बताइए, बीस किलो का ताज़े तरबूज में छियानवे परसेंट पानी था, वर्तमान वजन पूछ रहा है, पहले वजन कितना था आपका? बीस। तो आप कहोगे पाँच यूनिट की वैल्यू कितनी है? बीस के बराबर, एक की कितनी होगी? चार। पूछा क्या है? वर्तमान, तो वर्तमान कितनी है? चार। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी है? चार। तो चार यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो आप कहोगे सोलह। तो आपका ऑप्शन कौन सा है बच्चे? बी। ऑप्शन कौन सा है? बी। ये चीज़ें क्लियर हैं आपकी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एक इसी तरीके का लास्ट देखिए, सेम टू सेम क्वेश्चन है, इसी तरीके का है। अब आपसे कह रहा है तरबूज में नाइन, एक तरबूज में 90 परसेंट पानी था, कुछ समय के बाद तरबूज सूख जाता है, लेकिन इसमें से 12 परसेंट पानी शेष रह जाता है। यदि सूखे तरबूज का वजन 2.5 किलो केजी है तो ताज़े तरबूज का वजन ज्ञात करिए। मुझे एक बात बताइए, ये तरबूज है, इसके अंदर 90 परसेंट क्या है आपका? पानी है। 90 परसेंट क्या है आपके पास? पानी है। कह रहा है तरबूज और तो 90 परसेंट पानी है, तो मैं आपसे पूछूं गूदा कितना होगा? तो आप कहोगे 10 परसेंट आपके पास क्या होगा? गूदा होगा। सूखने के बाद ये आपका एक और तरबूज आ गया, अब कह रहा है इसमें बारह परसेंट पानी शेष रह जाता है। पानी कितना शेष रह गया? बारह परसेंट पानी शेष रह गया। तो मैं आपसे पूछूं गूदा कितना होगा? टोटल हंड्रेड होता है, बारह परसेंट पानी शेष रह गया तो ये कितना होगा? एट्टी एट परसेंट क्या होगा? गुद्दा होगा। क्लियर है? मुझे एक बात है, जब सूखता है तो उसमें से पानी उड़ता है, गूदा तो नहीं उड़ता, तो गूदा क्या रहेगा? बराबर रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा। हम उसी को और पकड़ते हैं। देखिए ये कितना है? दस परसेंट और यहाँ कितना है? एट्टी एट परसेंट, और ये दोनों आपस में क्या होंगे? बराबर होंगे। तो रेशो निकालें तो ये एट्टी एट परसेंट आ गया और ये हमारा दस परसेंट आ गया। तो आप कहोगे परसेंटेज से परसेंटेज और दो से काट या दो से काट देते हैं, इसी को देख लेते हैं। तो आप ये कहोगे ये अट्ठासी आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा? दस। तो आप कहोगे दस यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में सूख, अगर आपका पुराना पहला ताज़ा अगर अट्ठासी का होगा तो सूखा कितने का होगा? दस का। क्वेश्चन में कह रहा है सूखे का वजन कितना है? टू पॉइंट फाइव। कितना है? टू पॉइंट फाइव। तो आप कह सकते हो दस यूनिट की वैल्यू, दस यूनिट की वैल्यू कितनी है? टू पॉइंट फाइव है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? Two point five by ten. Point हटाएंगे भाई साहब तो इसके नीचे कितना आ जाएगा? दस। पच्चीस से काटेंगे कितना आएगा? ये दस का इंटू दस में सौ, पच्चीस चौके सौ। तो एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा? एक बटे चार। तो आप कहोगे एक बटे चार। आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, मैं उन लोगों को लेके चल रहा हूँ उनको ये भी नहीं आता होगा समझ में, तो उनके लिए बगल में है। तो एक यूनिट की वैल्यू अगर एक बटे चार है तो अट्ठासी यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? तो आप कहोगे इसमें एक बटे चार का इंटू करो। तो आप एक बात का जवाब दीजिए, अट्ठासी में आप एक बटे चार का इंटू करोगे तो चार से काटोगे, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, तो कितना आ जाएगा? बाईस। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? बाईस। तो आप कहोगे ताज़े फल का वजन कितना होगा? बाईस के जी। और ऑप्शन मेरा कौन सा है बच्चे? सी। ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई कि नहीं हुई? अब हम चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की ओर, दूसरे टाइप की ओर।